Hit subscribe button and don't forget to press the bell icon for regular updates.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है CA jasmeet singh Arora और बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel CA jasmeet singh पे। बच्चों, आज हम रिवाइज करने वाले हैं Agriculture income. बाकी डायरेक्ट टैक्स के टॉपिक्स का रिवीजन वीडियो हमने अपलोड किया हुआ है हमारे इस चैनल पे, प्लेलिस्ट क्रिएटेड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है प्लेलिस्ट का। तो अगर आपको बाकी वीडियोस भी देखने हैं, रिवीजन करने हैं, तो आप उस प्लेलिस्ट से बाकी अपने टॉपिक्स को रिवाइज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं बच्चे, आपके भी काम आ जाएगा। ठीक है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। ठीक है, नवंबर 2020 के लिए कंप्लीट जीएसटी की प्लेलिस्ट भी अपलोडेड है। अगर आपका जीएसटी प्रिपेयर नहीं है तो उसको आप वहां से प्रिपेयर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रिवीजन Agriculture income पर। उससे पहले कसम है आपको कि बिना सब्सक्राइब करे आप इस चैनल को नहीं जाएंगे, राइट। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं रिवीजन करना Agriculture income का। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं रिवाइज करना Agriculture income. सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि Agriculture income का मीनिंग क्या है। इसको डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 सबसेक्शन 1 ए के अंदर। इसके अंदर तीन सब क्लॉसेस हैं, sub clause A, sub clause B, sub clause C. Sub clause A क्या कहता है कि अगर आपने एग्रीकल्चरल लैंड को let out किया है और वहां से आपने रेंटल इनकम अर्न करी है, उस रेंटल इनकम को भी हम Agriculture income कंसीडर करेंगे। फॉर एग्जांपल, मेरे पास फार्म है और वो फार्म मैंने आपको let out कर दिया जिसपे आप एग्रीकल्चरल एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हो। आप जो मुझे रेंट दोगे उस रेंट को Agriculture income कंसीडर किया जाएगा मेरे हाथ में। अब ये रेंट हमें कैश में मिल सकता है या फिर काइंड में मिल सकता है। कैश में आपने मेरे को रेंट दे दिया से रुपीज 1 लाख पर मंथ, तो ये 1 लाख पर मंथ मेरे लिए Agriculture income मान ली जाएगी। ऐसा हो सकता है कि आपका जो फार्म का प्रोड्यूस हो उसका 40% आप मेरे को as a lease rent पे कर रहे हो। तो मान लीजिए 1 लाख क्विंटल्स का पोटैटो आपने प्रोड्यूस किया, उस 1 लाख क्विंटल का 40%, 40,000 क्विंटल्स आपने मेरे को दे दिया, तो इसे भी Agriculture income कंसीडर किया जाएगा। मतलब कि जरूरी नहीं है कि रेंट आपको कैश में ही रिसीव हो, राइट। अगर आपको लेट पेमेंट रिसीव होती है जिसकी वजह से आप इंटरेस्ट चार्ज करते हो, तो वो इंटरेस्ट Agriculture income नहीं कहलाएगा, वो इंटरेस्ट आपका टैक्सेबल होगा under the head other sources में। ठीक है, चलिए सब क्लॉज बी कहता है कि अगर आपने कोई इनकम अर्न करी है फ्रॉम द एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस, आपने एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस परफॉर्म करके अगर कोई इनकम अर्न करी है तो वो इनकम भी Agricultural income ही कहलाएगी। अब सवाल ये उठता है कि सर कौन सी एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस होती है, किन किन ऑपरेशंस को हम एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस बोलते हैं? तो बच्चे एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होता है आपका बेसिक ऑपरेशन और एक होता है आपका सबसीक्वेंट ऑपरेशन। बेसिक ऑपरेशंस में अपन क्या करते हैं सर, लैंड का प्लफिंग करना, सीड की सोइंग करना, all these are considered to be as basic operation. अब आपने लैंड को प्लफ कर दिया, सीड को सो कर दिया, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा सर? आपको वाटरिंग करनी पड़ेगी, आपको इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड देने पड़ेंगे, आपको कटिंग करनी पड़ेगी, प्रूनिंग करनी पड़ेगी, हार्वेस्टिंग करनी पड़ेगी। All these are considered to be a subsequent operations, right. तो बेसिक ऑपरेशंस क्या है? जैसे कि प्लफिंग ऑफ लैंड हो गया, सोइंग ऑफ सीड्स हो गया, प्लांटिंग हो गया, या फिर सिमिलर काइंड ऑफ ऑपरेशंस को अपन बेसिक बोलते हैं। बेसिक ऑपरेशंस करने के बाद सबसीक्वेंट ऑपरेशंस करे जाते हैं, जैसे कि वीड करना, डिग करना सॉइल को, वाटरिंग करना, पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल करना, प्रूनिंग करना, कटिंग करना, हार्वेस्टिंग करना। All these are considered to be a subsequent operation. अब अगर आप केवल बेसिक ऑपरेशन परफॉर्म करते हो, मतलब आप केवल लैंड की प्लफिंग कर रहे हो, सीड की सोइंग कर रहे हो, डिगिंग कर रहे हो, तो भाई साहब इस केस में हम इसको बोलेंगे Agriculture income. अगर आप बेसिक और सबसीक्वेंट दोनों ऑपरेशंस कर रहे हो तो इसको अपन बोलेंगे Agriculture income. और आप अगर केवल सबसीक्वेंट ऑपरेशंस कर रहे हो तो इस केस में आपने जो इनकम अर्न करी है वो है आपकी नॉन एग्रीकल्चरल इनकम। अब अगला आता है सब क्लॉज सी। ये कहता है कि सर अगर आपने कोई इनकम अर्न करी है बिल्डिंग से तो वो भी आपकी Agriculture income मान ली जाएगी अगर आप फॉलोइंग कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दो तो। क्या कंडीशंस हैं सर? पहली कंडीशन ये है कि जो बिल्डिंग होनी चाहिए वो immediate vicinity of agriculture land में होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन है कि इसे कल्टीवेटर ने या फिर रिसीवर ऑफ रेंट ने ऑक्यूपाई किया हो। इस बिल्डिंग को या तो ड्वेलिंग हाउस की तरह, या तो स्टोर हाउस की तरह, या तो आउट हाउस की तरह इस्तेमाल किया जाता हो। और ये जो लैंड है जिस पर ये बिल्डिंग बनी हुई है वो लैंड रेवेन्यू से असेस होती हो, मतलब कि म्युनिसिपल अथॉरिटी उस पर म्युनिसिपल टैक्सेस लगाती हो, या फिर वो लैंड कहां पर हो, रूरल एरिया में हो। क्या बोला उसने? उसने कहा कि बाबू अगर तुम्हारे पास कोई लैंड है और इस लैंड में अगर कोई बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग से अगर तुम रेंटल इनकम अर्न कर रहे हो तो ये इनकम भी तुम्हारी Agriculture income मान ली जाएगी अगर चार कंडीशंस पूरी हो तो। पहली कंडीशन कि ये जो लैंड होनी चाहिए वो immediate vicinity of agricultural land में होनी चाहिए, मतलब जो ये लैंड है एग्रीकल्चर का इसके अंदर या इसके पास होनी चाहिए। इसके बाद उसने कहा कि सर इसे किसने ऑक्यूपाई किया हो? सर इसे या तो कल्टीवेटर ने ऑक्यूपाई किया हो, कल्टीवेटर कौन सर? जो इस लैंड पे कल्टीवेशन कर रहा है उसने ऑक्यूपाई किया हो, या फिर जिसने रेंट रिसीव किया है, मतलब कि जो ओनर है इस लैंड का उसने ऑक्यूपाई किया हो। अगली कंडीशन क्या है कि सर इस बिल्डिंग को या तो आप ड्वेलिंग हाउस की तरह ट्रीट करते हो, ड्वेलिंग हाउस मतलब कि सर इस पे आप रहते हो, या फिर इसको तुम एज अ स्टोर हाउस की तरह इस्तेमाल करते हो, या फिर तुम इसे एज अ आउट हाउस इस्तेमाल करते हो। आखिरी कंडीशन, अगर ये लैंड म्युनिसिपल अथॉरिटी के रेगुलेशंस में आती है, उनके सर्कल में आती है, तो सर इस पे लैंड रेवेन्यू असेस्ड होना चाहिए।
लैंड रेवेन्यू से असेस्ड होनी चाहिए, और अगर ये किसी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंडर पे नहीं आती है तो ये कहां पर होनी चाहिए, रूरल एरिया में होनी चाहिए। अगर ये चार कंडीशंस आप पूरी कर देते हो तो इस बिल्डिंग से आप जो भी इनकम अर्न करोगे वो इनकम आपकी क्या कहलाएगी, Agriculture income. तो अभी तक आपने क्या समझा कि सर अगर मेरे पास एग्रीकल्चरल लैंड है और वो लैंड अगर मैं किसी को किराए पे देता हूं तो वहां से जो मुझे रेंट मिलेगा, चाहे वो रेंट कैश में हो चाहे वो रेंट काइंड में हो, वो मेरे लिए Agriculture income होगा। दूसरा पॉइंट आपने पढ़ा कि अगर मैं एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस परफॉर्म करता हूं, सिर्फ बेसिक ऑपरेशन परफॉर्म करके इनकम अर्न करता हूं तो वो Agriculture income होती है। बेसिक और सब्सिक्वेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करके इनकम अर्न करता हूं तो वो Agriculture income होती है। और अगर सिर्फ सब्सिक्वेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करता हूं तो जो इनकम अर्न होती है वो Agriculture income नहीं होती है। इसके बाद आपने कहा कि अगर आप बिल्डिंग से कोई इनकम अर्न कर रहे हैं तो वो इनकम को भी Agriculture income मान लिया जाएगा, लेकिन कुछ कंडीशंस है वो पूरी होनी चाहिए। पहली कंडीशन की ये बिल्डिंग जो है वो आपके एग्रीकल्चरल लैंड के विसिनिटी में होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन जो है इसे या तो कल्टीवेटर ने ऑक्यूपाई किया हो या फिर रेंट रिसीवर ने ऑक्यूपाई किया हो। तीसरी कंडीशन है कि इस बिल्डिंग को या तो आप as a dwelling house use कर रहे हैं, as a store house use कर रहे हैं या फिर as a out house use कर रहे हैं। इसके बाद फोर्थ कंडीशन आपसे कहती है कि आपका ये जो लैंड है उस पर लैंड रेवेन्यू असेसमेंट हुआ होना चाहिए, और अगर लैंड रेवेन्यू असेसमेंट नहीं है तो ये लैंड कहां पर होना चाहिए, रूरल एरिया में होना चाहिए। ये कंडीशंस अगर आप पूरी कर देंगे तो बिल्डिंग से जो भी आप इनकम अर्न करेंगे वो इनकम आपकी कहलाएगी एग्रीकल्चरल इनकम। अब बात करते हैं उन इनकम्स की जो इनकम पार्शियली एग्रीकल्चर होती हैं और पार्शियली नॉन एग्रीकल्चर इनकम होती हैं। तो जैसे आप रबर मैन्युफैक्चरर की बात करते हैं कि भैया आप रबर मैन्युफैक्चर करते हैं, तो जो रबर मैन्युफैक्चरर है उनकी जो भी इनकम है उसका 65% एग्रीकल्चरल इनकम माना जाएगा और 35% आपका नॉन एग्रीकल्चर इनकम माना जाएगा। मतलब मान लो मैं रबर का मैन्युफैक्चरर हूं तो इस केस में क्या होगा, मेरा ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बनाया जाएगा, जो भी मेरा प्रॉफिट निकलेगा एज पर पीजीबीपी उस प्रॉफिट का 65% क्या मान लिया जाएगा, एग्रीकल्चर मान लिया जाएगा, और 35% क्या मान लिया जाएगा, नॉन एग्रीकल्चर मान लिया जाएगा। इसी तरीके से अगर आप कॉफी ग्रो करते हो, आप कॉफी ग्रो करते हो और क्योर करते हो, आपका काम क्या है कि आप कॉफी ग्रो क्योर करके सेल कर देते हो, तो इस केस में आपने जो इनकम अर्न करी है उसका 75% एग्रीकल्चर कहलाएगा और 25% नॉन एग्रीकल्चर कहलाएगा। फॉर एग्जांपल मैं कॉफी ग्रो करके क्योर करके सेल कर देता हूं और मेरे को मान लो प्रॉफिट हुआ 10 लाख रुपए का, तो इस 10 लाख में से 75% साढ़े सात लाख रुपए मेरा एग्रीकल्चर है और 2.5 लाख रुपए मेरी नॉन एग्रीकल्चरल इनकम है, राइट। इसके बाद आता है कि अगर आप कॉफी को ग्रो करते हो, क्योर करते हो, रोस्ट करते हो और ग्राउंड करके बेचते हो, मतलब चार ऑपरेशंस कर रहे हो आप, ग्रो करने के बाद उसे क्योर करते हो, ग्राउंड करते हो, रोस्ट करते हो, उसके बाद आप उसको बेचते हो, तो 60% आपकी जो इनकम है वो एग्रीकल्चर है और 40% जो आपकी इनकम है वो नॉन एग्रीकल्चर है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर ग्रो, क्योर, रोस्ट और आपके ग्राउंड करके कॉफी बेच के दस लाख रुपए कमाता हूं तो sixty percent that is six lakh will be considered as agriculture income and four lakh will be considered as non agriculture income. इसके बाद आता है कि अगर आप टी को ग्रो और मैन्युफैक्चर करते हो, टी को ग्रो और मैन्युफैक्चर करते हो तो सिक्सटी परसेंट आपका Agriculture income होता है और फोर्टी परसेंट आपका नॉन Agriculture income होता है। तो जितने भी ये टाटा टी है, रेड लेबल है, ये लोग अगर अपनी टी खुद ग्रो करके खुद मैन्युफैक्चर करके सेल करते हैं तो इस केस में इनका sixty percent of the income will be considered as agriculture and forty percent will be considered as non agriculture. अब ये टी खुद में ग्रो नहीं करते हैं, ये फार्मर से टी परचेस कर लेते हैं, ट्री लीव्स आती है ना, ये टी लीव्स परचेस कर लेते हैं और उससे टी खुद बनाते हैं। तो फिर इस केस में इनकी जितनी भी इनकम है वो नॉन एग्रीकल्चर है। लेकिन अगर आप खुद टी ग्रो कर रहे हो, मतलब आपके अपने बागान हैं जो भी होते हैं जहां पर ये टी को ग्रो करते हैं, तो अगर आप टी को ग्रो कर रहे हो, टी प्लांटेशन आप खुद कर रहे हो और उसके बाद आप उसे की मैन्युफैक्चरिंग करके उसे सेल कर रहे हो, तो sixty percent will be considered as agriculture and forty percent will be considered as non agriculture income. इसके बाद अगला कॉन्सेप्ट आता है, कई बार हम क्या करते हैं, अपने ही फार्म का प्रोड्यूस अपनी ही फैक्ट्री में इस्तेमाल कर लेते हैं। मतलब इन चार के अलावा की बात हो रही है, मतलब रबर, कॉफी और टी के अलावा की बात हो रही है कि मान लीजिए आपका अपना फार्म है, वहां पर आपने एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जनरेट किया। तो जैसे मैं मान लेता हूं कि हमारा पोटैटो का फार्म है और हमने पोटैटो वहां पर ग्रो किया और हमारी फैक्ट्री चलती है जहां पर हम पोटैटो चिप्स बनाते हैं, तो हमने ये पोटैटो क्या किए, अपनी फैक्ट्री ट्रांसफर करवा दिए और फैक्ट्री में इन पोटैटो से हमने फिनिश गुड्स तैयार किया, यानी कि पोटैटो चिप्स तैयार किए। ऐसे सिनेरियो में Agriculture income कैसे निकाली जाएगी और नॉन Agriculture income कैसे निकाली जाएगी? तो सपोज कर लेते हैं दस हजार क्विंटल्स हमने पोटैटो प्रोड्यूस किया और ये दस हजार क्विंटल्स हमने हमारी फैक्ट्री को ट्रांसफर कर दिया। तो एक्ट कहता है कि जो फेयर मार्केट वैल्यू है, फेयर मार्केट वैल्यू है इन दस हजार क्विंटल पोटैटोज की, वो आपकी Agriculture income बन जाएगी आफ्टर डिडक्टिंग कल्टीवेशन एक्सपेंसेस। इन दस हजार क्विंटल्स को कल्टीवेट करने के लिए, ग्रो करने के लिए जो भी खर्चा किया है उस खर्चे को आप इसकी एफएमवी से माइनस कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल, ये दस हजार क्विंटल्स की कल्टीवेशन कॉस्ट मेरी आई है, मैं अज्यूम कर लेता हूं कि मेरी जो कल्टीवेशन कॉस्ट आई है वो टेन लाख रुपीस आई है और इसकी एफएमवी जो है वो पच्चीस लाख रुपए है। तो मेरे लिए एग्रीकल्चरल इनकम कितनी हो जाएगी सर? पच्चीस लाख रुपए माइनस दस लाख रुपए, FMV minus cost of cultivation, पंद्रह लाख रुपए मेरे लिए क्या बन जाएगी? Agricultural income.
अब ये जो पोटैटो मैंने ट्रांसफर किया है फैक्ट्री में, इस पोटैटो की जो एफएमवी है वो मेरे लिए फैक्ट्री में क्या बन जाएगी, cost of goods of raw material. यानी कि ये जो 25 लाख रुपए है जो मेरे लिए यहां पर Agriculture income निकालने के लिए कंसीडर किया गया है, यही 25 लाख रुपए फैक्ट्री के लिए एक्सपेंसेस हो जाएंगे। भाई सिंपल सी बात है कि अगर हमारा फार्म ना होता और हमने ये 10,000 क्विंटल मार्केट से खरीदा होता तो मार्केट की एफएमवी में खरीदा होता, तो यही 25 लाख रुपए हमारे लिए क्या बनते, कॉस्ट बनते। भाई हमारा फार्म ना होता तो मार्केट से हम पोटैटो खरीदते और फार्मर को 25 लाख देते। तो गवर्नमेंट कह रही है कि बाबू जो 25 लाख रुपए तुम्हारे लिए Agriculture income निकालने के लिए हमने कंसीडर किए हैं वही तुम्हारे लिए यहां पर क्या हो जाएगी, कॉस्ट हो जाएगी, राइट। इसका मैं आपको एग्जांपल कराता हूं तो आपको बात ज्यादा समझ में आएगी। ये देखिए यहां पर अपन एग्जांपल देखते हैं, इलस्ट्रेशन नंबर 3 देखिए, इलस्ट्रेशन नंबर 3 देखिए। एक्स क्या करते हैं, मिस्टर एक्स ग्रो करते हैं sugar cane and use the same for the purpose of manufacturing the sugar in his factory. तो फार्म में शुगर केन प्रोड्यूस करते हैं और फैक्ट्री में उस शुगर केन से क्या बना लेते हैं, शुगर बना लेते हैं। ठीक है sir. 30% of the sugarcane produced is sold for rupees 10 lakh and the cost of cultivation of such sugarcane is rupees 5 lakh. Okay. The cost of cultivation of the balance sugarcane 70% is 14 lakh and the market value of the same is rupees 22 lakh. After incurring 1.5 lakh in the manufacturing process and the balance of sugarcane, sorry, the sugar was sold for rupees 25 lakh. Compute Mr. X business income and agriculture income. ठीक है सर, निकालते हैं, बहुत अच्छी बात है। सबसे पहले हम शुगर केन की बात करते हैं। सबसे पहले हम शुगर केन की बात करते हैं कि शुगर केन का क्या हिसाब है, शुगर केन का क्या हिसाब है। सर शुगर केन में 30% प्रोड्यूस हमने सोल्ड किया है और 70% हमने सेल्फ कंज्यूम किया है। 70% हमने सेल्फ कंज्यूम किया है। जो सोल्ड किया है उसकी हमें सेल वैल्यू पता है कितने में बेचा है। सर ये जो 30% बेचा है वो हमने 10 लाख में बेचा है और इसका कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन हमें पता है सर 5 लाख रुपीस है, यानी कि 5 लाख रुपीस का एग्रीकल्चरल इनकम हमने अर्न किया है 30% शुगर केन सेल करके, राइट। अब ये जो 70% हमने सेल्फ कंज्यूम किया है इसकी सेल वैल्यू क्या होगी, इसकी सेल वैल्यू होगी एफएमवी। हमने जो ये 70% ट्रांसफर किया है हमारी फैक्ट्री को, इसकी फेयर मार्केट वैल्यू है 22 लाख रुपए।
और इसका कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन 14 लाख रुपए है। 22 में से 14 गया, बचा 8 लाख। ये भी हमारे लिए क्या हो गई, agriculture income. That means total agriculture income कितनी निकल के आ गई, 8 प्लस 5 13 लाख रुपीस, राइट। अब बात करते हैं फैक्ट्री की, जो हमने शुगर बेची। शुगर की सेल वैल्यू कितनी है सर? शुगर को हमने सेल किया है 25 लाख रुपए में। शुगर की सेल वैल्यू है 25 लाख रुपए, और शुगर को बनाने के लिए रॉ मटेरियल जो था वो हमें हमारी फार्म से मिल गया था, और फार्म के लिए जो उसकी एफएमवी है वो पकड़ लेंगे। तो शुगर केन की जो एफएमवी है वो पकड़ लो। शुगर केन की एफएमवी है सर आपकी 22 लाख रुपए, माइनस कर दो अदर एक्सपेंसेस। क्वेश्चन बता रहा था कि आपने फर्दर 1.5 लाख रुपए खर्च किए हैं, 1.50 लाख, तो 25 लाख कमाने के लिए 23.5 लाख रुपए खर्च कर दिए। ये 1.5 लाख रुपए आपकी क्या निकल के आ जाएगी, बिजनेस इनकम। देखिए रिवीजन हो रहा है इसीलिए मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूं, जितनी बातें इंपॉर्टेंट हैं आपको पता होनी चाहिए वो सारी बातें मैंने डिस्कस कर ली है। बाकी अगर आपको पहले डीप में समझना है तो आप इसका सेल्फ स्टडी कर लीजिए और उसके बाद ही रिवीजन वीडियो देखिए, आप इजीली इसको रिलेट कर पाएंगे, राइट। तो आपकी जो Agriculture income निकल कर आ गई वो निकल कर आ गई 13 लाख रुपए, और आपकी जो बिजनेस इनकम निकल कर आ गई वो निकल कर आ गई 1.50 लाख। बस ध्यान क्या रखना है, जब कभी भी सेल्फ कंजम्पशन होगा तो जो एफएमवी है वो एग्रीकल्चर के लिए सेल वैल्यू बन जाएगी और नॉन एग्रीकल्चर के लिए वो कॉस्ट ऑफ गुड्स बन जाएगी, राइट। अब इसके बाद अगला कॉन्सेप्ट आता है पार्शियल इंटीग्रेशन। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पार्शियल इंटीग्रेशन, राइट। देखिए आप लोग को पता होगा कि जो Agriculture income होती है वो होती है एग्जिप्ट, लेकिन गवर्नमेंट ने एक चोर रास्ता निकाला हुआ है जिससे वो आपकी Agriculture income पे भी टैक्स लगा देती है। सर चोर रास्ता? हाँ मेरे बच्चे चोर रास्ता। इस चोर रास्ते का नाम क्या है? Partial integration. इसको मैं बोलता हूं हाथी के दांत, खाने के और दिखाने के और। दिखाने वाले दांत ये हैं कि आपकी Agriculture income जो है वो एग्जेम्प्ट है, और खाने वाले दांत ये हैं कि हम Agriculture income पे भी पार्शियल इंटीग्रेशन लगा के टैक्स वसूल लेते हैं। अब ये पार्शियल इंटीग्रेशन काम कैसे करता है ये देखते हैं। Addition of agriculture income to non-agriculture income for the computation of tax is known as partial integration. तो agriculture income को non-agriculture income में ऐड करना टैक्स कैलकुलेशन के पर्पस के लिए, इसे अपन बोलते हैं पार्शियल इंटीग्रेशन। किन किन केसेस में पार्शियल इंटीग्रेशन लगेगा? जब असेसी इंडिविजुअल होगा, एचयूएफ होगा, बीओआई होगा, एओपी होगा और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन होगा, उन केसेस में पार्शियल इंटीग्रेशन लगेगा। दैट मींस कि अगर आप कंपनी एसएससी हो या फिर आप फर्म हो तो इनके ऊपर पार्शियल इंटीग्रेशन एप्लीकेबल नहीं है। किसके किसके ऊपर एप्लीकेबल है? इंडिविजुअल के ऊपर एप्लीकेबल है, एचयूएफ के ऊपर, एओपी के ऊपर, बीओआई के ऊपर और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन के ऊपर पार्शियल इंटीग्रेशन लगता है। जो नॉन agriculture income है आपकी वो एक्सीड होनी चाहिए बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट को। अब ये बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट क्या है सर? बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है ढाई लाख रुपए वाली, तीन लाख रुपए वाली और आपकी पांच लाख रुपए वाली। तो अगर आपकी जो इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा है तभी पार्शियल इंटीग्रेशन लगेगा, अदरवाइज पार्शियल इंटीग्रेशन नहीं लगेगा। और आपकी जो एग्रीकल्चरल इनकम है वो पांच हजार रुपए एक्सीड करनी चाहिए। तीन कंडीशंस पूरी करो। असेसी जो है वो इंडिविजुअल, एचयूएफ, एओपी, बीओआई, एजेपी होना चाहिए। आपकी non agriculture income basic exemption limit से ज्यादा होनी चाहिए और आपकी Agriculture income पांच हजार रुपए से ज्यादा होनी चाहिए। ये तीन कंडीशंस पूरी कर दी, पार्शियल इंटीग्रेशन एप्लीकेबल हो जाएगा। पार्शियल इंटीग्रेशन में हम Agriculture income को नॉन Agriculture income में ऐड कर देते हैं for the purpose of calculation of tax. अब ये क्या प्रोसेस है वो देखते हैं। स्टेप नंबर वन कहता है कि आप टैक्स कैलकुलेट करो टोटल इनकम पे including agriculture income without cess. तो सेस लगाए बिना, सेस लगाए बिना फोर परसेंट का जो सेस लगता है वो लगाए बिना आप नॉर्मल तरीके से Agriculture income और नॉन Agriculture income के ऊपर टैक्स लगा दो। इसके बाद स्टेप नंबर टू में कहता है कि आप टैक्स कैलकुलेट करो maximum amount not chargeable to tax plus agriculture income without cess. Sir समझ नहीं आ रहा है, समझाइए। देखो एग्जाम्पल देखते हैं। मान लेते हैं सर हमारे पास है मिस्टर एक्स और इनकी जो एज है वो है मान लेते हैं फोर्टी फाइव ईयर्स की, राइट। इनके पास सर बिजनेस इनकम है आठ लाख रुपए का और इनके पास Agriculture income है पांच लाख रुपए की, राइट। तो स्टेप नंबर वन ने आपसे क्या कहा था सर? स्टेप नंबर वन ने हमसे कहा था कि पहले तुम क्या करना, Agriculture income और नॉन Agriculture income पे टैक्स निकाल देना। हमने कहा ठीक, एग्रीकल्चर और नॉन Agriculture income को सर हम प्लस कर देंगे तो आ जाएगा थर्टीन लाख, और थर्टीन लाख पे सर अगर हम टैक्स निकालेंगे तो सर पहले दस लाख पे आता है एक लाख बारह हजार पाँच सौ, तीन लाख पे थर्टी परसेंट होता है नाइन्टी थाउजेंड, एक लाख बारह हजार पाँच सौ में आप नाइन्टी थाउजेंड को प्लस कर दीजिए, two lakh two thousand five hundred rupees आ जाएगा, बिल्कुल सही।
स्टेप नंबर टू सर क्या होता है? सर स्टेप नंबर टू होता है maximum amount not chargeable to tax, या फिर आप इसे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट भी बोल सकते हैं। Basic exemption limit plus agriculture income पे टैक्स निकालो। अब सर मिस्टर एक्स की एज है 45 ईयर, इनकी जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट होगी वो होगी ढाई लाख। ढाई लाख और पांच लाख मिला के होता है साढ़े सात लाख। सर साढ़े सात लाख पे टैक्स निकालते हैं, पहले पांच लाख पे आ जाएगा बारह हजार पांच सौ और जो ढाई लाख बचे उस ढाई लाख पे बीस परसेंट का टैक्स लग जाएगा, पचास हजार रुपए, पचास हजार प्लस बारह हजार पांच सौ, sixty two thousand five hundred rupees. और स्टेप थ्री कहता है कि सर आपने स्टेप वन में जो टैक्स निकाला था उसमें से आप स्टेप टू का टैक्स माइनस कर दीजिए, तो टैक्स पेबल निकल आएगा। स्टेप वन में से स्टेप टू का टैक्स माइनस कर दीजिए, हमने कहा ठीक, two lakh two thousand five hundred में से sixty two thousand five hundred minus कर दीजिए, आपके पास टैक्स निकल के आ जाएगा वन लाख फोर्टी थाउजेंड का। आप बड़े ध्यान से मेरी बात सुनना। स्टेप वन में पहले गवर्नमेंट ने क्या करा, पहले गवर्नमेंट ने Agriculture income को नॉन Agriculture income में ऐड कर दिया और बोला कि तुम्हारी total income agriculture non agriculture मिला के जो टैक्स है वो दो लाख दो हजार पांच सौ है। स्टेप टू पे गवर्नमेंट ने Agriculture income पे टैक्स निकलवाया, सिर्फ Agriculture income पे, और Agriculture income पे टैक्स कितना आ रहा है सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि देख तेरी एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर मिला के जो टैक्स आया है वो आया है दो लाख दो हजार पांच सौ और सिर्फ एग्रीकल्चर पे जो टैक्स आया है वो आया है सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब मैं एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर वाले टैक्स में से एग्रीकल्चर वाला टैक्स माइनस करवा देती हूं, तेरे पास जो बचेगा वो बचेगा केवल नॉन एग्रीकल्चर का टैक्स। यानी कि ये वन लाख फोर्टी थाउजेंड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, नॉन Agriculture income के टैक्स को। और इसके ऊपर अब आप क्या करेंगे, ऐड कर देंगे फोर परसेंट का health and education cess. Four percent का health and education cess add करोगे आ जाएगा सोलह सौ रुपए, नहीं फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज, ये आ जाएगा फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज। टोटल आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी निकल के आ जाएगी वो निकल के आ जाएगी one lakh forty five thousand six hundred rupees. बात समझ में आया? इसी क्वेश्चन को आप स्पेशल इनकम के साथ मर्ज करके भी कर सकते थे। एग्जाम्पल देखिएगा, मिस्टर एक्स है, इनके पास बिजनेस इनकम है छह लाख रुपए की, इनके पास लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है दो लाख रुपए का, और इनके पास Agriculture income है मान लेते हैं सर चार लाख रुपए की, राइट। तो स्टेप वन, आपको आपकी टोटल इनकम पे टैक्स निकालना है, एग्रीकल्चर प्लस नॉन एग्रीकल्चर पे आपको टैक्स निकालना है। एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर में टैक्स कैसे निकालोगे सर? ये वाले छह लाख पे और चार लाख पे स्लैब के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा। दस लाख पे टैक्स निकालोगे एज पर स्लैब, और दस लाख पे स्लैब के हिसाब से टैक्स निकलेगा एक लाख बारह हजार पांच सौ रुपए का। और जो दो लाख रुपए हैं उस पे आप टैक्स निकालोगे at the rate of twenty percent long term capital gain, तो आपके पास बीस चालीस हजार रुपए का टैक्स निकल के आ जाएगा। दैट मीन्स आपका एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर मिला के टैक्स निकल के आ गया one fifty two five hundred. Step number two में आप basic exemption limit plus agriculture income पे टैक्स निकालोगे। बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है ढाई लाख रुपए की, ढाई लाख और एग्रीकल्चर इनकम है चार लाख रुपए की, तो आप साढ़े छह लाख रुपए पे टैक्स कैलकुलेट करोगे as per slab rate, right. तो साढ़े छह लाख पे स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स निकालेंगे बारह लाख, डेढ़ लाख पे बीस, फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब स्टेप नंबर थ्री, आपका टैक्स पेबल कितना निकल के आएगा। गवर्नमेंट कह रही है कि तेरा टोटल टैक्स एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर मिला के होता है one fifty two five hundred, तेरा एग्रीकल्चर पे टैक्स निकला है फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो तेरा टैक्स पेबल आएगा बच्चे एक लाख दस हजार रुपए। अब इस एक लाख दस हजार पे तू प्लस कर दे चार परसेंट का हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। चार परसेंट का जब हम health and education cess plus करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी फोर हंड्रेड, टोटल आ जाएगा one lakh fourteen thousand four hundred आपका टैक्स लाइबिलिटी। बात समझ में आया? तो स्टेप वन में जो आप टैक्स निकालोगे उसमें आप आ, क्या बोलते हैं सेस ऐड नहीं करोगे। स्टेप नंबर टू में जो आप टैक्स निकालोगे उस पर आप सेस ऐड नहीं करोगे। फिर स्टेप वन में से स्टेप टू को माइनस कर दोगे, आपका टैक्स पेबल निकल आएगा और उस टैक्स पेबल पे आप चार परसेंट का health and education cess add कर देंगे। हमेशा ध्यान रखना, जब आपकी तीन कंडीशंस पूरी होंगी तभी आपका पार्शियल इंटीग्रेशन एप्लीकेबल होगा। पहला, स्पेसिफाइड असेसी होना चाहिए, आपकी non agriculture income basic exemption limit से ज्यादा होनी चाहिए और आपकी एग्रीकल्चर इनकम जो है वो पांच हजार रुपए एक्सीड हो रही होनी चाहिए। उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है और लास्ट तक आपने देखा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अगर नहीं किया हुआ है, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। आज के लिए इतना रखते हैं, बाकी बातें नेक्स्ट टाइम पे। Bye to all.